तो दोस्तों पीएनबी या Punjab national bank के बारे में बात करेंगे। Latest credit rating report आई है, ये देख सकते हैं आप, एक्सचेंज से मैं आपके सामने यहाँ पर आपको दिखा रहा हूं। और ये जो रेटिंग report है, केयर की रेटिंग report है, सितंबर 20 Latest rating report है। और यहां पर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स में रेटिंग अपग्रेड हुई है। जैसे आप देख सकते हैं डबल ए प्लस की रेटिंग ट्रिपल ए हुई है। कहां पर हुई है? कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड्स में, फिर कुछ दूसरे बॉन्ड्स में यहां पर डबल ए से डबल ए प्लस या फिर डबल ए प्लस से ट्रिपल ए की रेटिंग यहां पर हुई है दोस्तों। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में समझने वाले हैं। पहले कुछ इंपॉर्टेंट नंबर आपके साथ शेयर कर दूं तो देखिए, अभी आप क्वार्टर वन में ही देखेंगे 1255 करोड़ का उन्होंने प्रॉफिट किया है। जो आप देख सकते हैं कि पिछले कुछ क्वार्टर से प्रॉफिट बढ़ रहे हैं। लास्ट ईयर आप देखेंगे इसी समय में 308 करोड़ का प्रॉफिट था, तो प्रॉफिट बढ़े हैं। इनफैक्ट आप देखेंगे Punjab national bank एक बहुत ही टर्बुलेंट या वोलाटाइल दौर से यहां पर गुजरा है। आपके सामने यहां डेटा रखता हूं, ये देखिए, जैसे मार्च 2018 है, ठीक है, उस समय में देखिए लॉस में थी, और इनफैक्ट ये कोविड के पहले का डेटा है, फिर 9550 करोड़ का लॉस में थी, और फिर धीरे धीरे करके हम देख रहे हैं कि बैंक जो है लॉस से प्रॉफिट में आ रही है। अगर आप डिपॉजिट्स के नंबर देखेंगे तो ओवरऑल 13.6 परसेंट डिपॉजिट ग्रोथ हुआ है। तो किसी भी बैंक के लिए जितना ज्यादा डिपॉजिट ग्रोथ हो उतना अच्छा। लेकिन यस, जो सस्ता पैसा है करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट का, वो बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा है। वो ईयर ऑन ईयर 2.76 परसेंट का ही ग्रोथ हुआ है, बहुत ज्यादा नहीं है। मोस्टली यहां पर टर्म डिपॉजिट या जो फिक्स डिपॉजिट्स है वो ज्यादा आए हैं। नेक्स्ट है एडवांसेस। बैंक्स के लिए बहुत जरूरी है, जितना ज्यादा लोन जाए, तो यहां पर एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। ईयर ऑन ईयर आप देख सकते हैं 14.6 परसेंट का लोन ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अब जो बहुत बड़ा चैलेंज था Punjab national bank के लिए पिछले कुछ क्वार्टर्स में, इनफैक्ट पिछले कुछ साल में बहुत सारे एनपीएस हुए थे, मतलब जो लोन्स थी उनका पैसा वापस नहीं आ रहा था। इनफैक्ट आप देख सकते हैं ये मार्च 2022 में ग्रॉस एनपीए 11.78 परसेंट था, नेट एनपीए 4.80 परसेंट था, जो कि ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा इसको हम कह सकते हैं। अब देखिए ये कम होकर 7.73 परसेंट हुआ है और नेट एनपीए 1.98 परसेंट हुआ है। अब बात यह है कि अभी का जो एनपीए नंबर है क्या वो ठीक है? तो देखिए पीएनबी को पीएनबी के साथ कंपेयर करें तो फिर तो ठीक है, कम हो रहा है, और जितना कम हो अच्छा है, क्योंकि आपका डिपॉजिट बढ़ रहा है, फिर आपके लोन्स हैं वो बढ़ रहे हैं। लेकिन अगर आप जो टॉप टीयर की जो बैंक्स हैं, मे बी कुछ private sector banks, may be HDFC bank या आईसीआईसीआई बैंक के साथ कंपेयर करें तो भी ये नंबर बहुत कंफर्टेबल नहीं है, क्योंकि मैं देख रहा हूं बहुत जो मजबूत बैंक्स हैं उनके नेट एनपीएस अभी वन परसेंट से नीचे आ चुके हैं और ग्रॉस एनपीए मैं देख रहा हूं फोर परसेंट से नीचे हैं। तो ये अच्छा है अगर पीएनबी को पीएनबी के साथ कंपेयर करें तो, लेकिन दूसरी बैंक के साथ कंपेयर करें तो बिल्कुल अच्छा नहीं है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। अब जो फोकस रहने वाला है इस वीडियो का, इस रेटिंग report का। रेटिंग report देखिए 12 पेज की, 12 पेज की रेटिंग report है। इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है, ChatGPT ने मेरे लिए एक आसान सी समरी बना के दी है, उसको मैं आपके सामने रखता हूं। तो उन्होंने क्या कहा है, सबसे पहले एसेट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट है। एसेट क्वालिटी मतलब एनपीएस, जो हमने देखा भी कि एनपीए अच्छा हो रहा है और जो खराब लोन्स है बहुत कम आ रही है, जो कि एक अच्छी बात है, जो इतना बता रही है कि ठीक है बैंक में तकलीफ थी, तकलीफ से बैंक थोड़ा अच्छे डायरेक्शन में जा रही है। गवर्नमेंट ओनरशिप और सपोर्ट है, क्योंकि गवर्नमेंट ओन करती है तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है बैंक के लिए। फिर उनकी फ्रेंचाइजी मजबूत है और ब्रांच नेटवर्क भी उनका मजबूत है। इनफैक्ट दो दूसरी बैंक्स के साथ भी उनका मर्जर हुआ है, तो इससे उनका जो एक्सपेंशन है और ज़्यादा हो गया है। कैपिटलाइजेशन लेवल्स जो है वहां पर इंप्रूवमेंट हुआ है। लेकिन रेटिंग report का यह भी कहना है, भले ही थोड़ा सा अपग्रेड हुआ हो, एसेट क्वालिटी को लेकर, एनपीएस को लेकर थोड़ा सा कंसर्न्स है ही। और वो यही कह रहे हैं कि जो उनके पीयर्स हैं, पीयर्स में आप दूसरी पब्लिक सेक्टर बैंक्स को यहां पर ले सकते हैं या फिर रिलेटेड आसपास के मार्केट कैप की कंपनीज या बैंक्स को इनफैक्ट ले सकते हैं, वहां पर कंपेयर करते हैं तो अभी भी पीएनबी का एसेट क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है, जो कि हमने यहां पर देखा कि पीएनबी टू पीएनबी अच्छा है, लेकिन PNB to other banks, strong banks, at least PNB के लेवल की या पीएनबी से जो ऊपर लेवल की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन में, तो उनके साथ कंपेयर करें तो बहुत अच्छा नहीं है। Earnings and profitability, earnings यहां पर इंप्रूव हुआ है लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी और अच्छा हो सकता था, लेकिन प्रोविजनिंग यहां पर बहुत हो रही है। लिक्विडिटी मजबूत है, ये सब कुछ पॉजिटिव चीज है। फिर ChatGPT ने थ्री, तीन इंसाइट्स भी मुझे दिया है। पहला है कि गवर्नमेंट बैकिंग मजबूत रहा है, एसेट क्वालिटी कंसर्न्स यहां पर है, जो कि अगेन वही मैं रिपीट कर रहा हूं कि उनके पीयर्स के इस कंपैरिजन में अच्छा नहीं है। बाकी पोटेंशियल है प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ आता रहे, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें उन्होंने बताई है। अगर मैं पीएनबी को कंपेयर करता हूं सिर्फ बुक वैल्यू के हिसाब से, तो प्राइस टू बुक के हिसाब से 0.8 के आसपास में पीएनबी हमको देखने को मिल रहा है। आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा कि पीएनबी की एसेट क्वालिटी अच्छी होती रहे और एक स्टीडी लोन ग्रोथ और डिपॉजिट ग्रोथ उनके द्वारा होता रहे। ChatGPT को मैंने एक और स्टेप एनालिसिस करने को कहा और मैंने कहा कि अगर आप म्यूचुअल फंड मैनेजर है तो रेटिंग report के हिसाब से, सिर्फ रेटिंग report के हिसाब से मुझे कुछ इंसाइट्स पॉजिटिव नेगेटिव बताइए। तो पॉजिटिव में उन्होंने ये कहा है कि एसेट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट हुआ है, गवर्नमेंट ओनरशिप ये इसका एक पॉजिटिव है, एक बड़ा फ्रेंचाइजी है, बहुत पुरानी बैंक है, नेटवर्क उनका मजबूत है, लिक्विडिटी उनकी मजबूत है। कंसर्न्स क्या कहा है, एसेट क्वालिटी अच्छा है लेकिन दूसरों के कंपैरिजन में अच्छा नहीं है, प्रॉफिटेबिलिटी को लेकर थोड़े से इश्यूज हैं यहां पर हम पीएनबी के केस में देख पा रहे हैं। तो ओवरऑल एक बिल्कुल शॉर्ट टर्म में अगर हम देखेंगे तो यहां पर रेटिंग report जो है केयर की तरफ से थोड़ा अपग्रेड यहां पर हुआ है। पॉजिटिव चीजें, गवर्नमेंट का सपोर्ट यहां पर है और एक और पूरे भारत के लिए एक इंपॉर्टेंट बैंक है। आप देख सकते हैं 8.8 लाख करोड़ के एडवांसेस या लोन्स उन्होंने दिए हुए हैं, तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट बैंक है। एसेट क्वालिटी थोड़ा अच्छा हो रहा है लेकिन और भी अच्छा हो वो बहुत ज़्यादा जरूरी है। आने वाले क्वार्टर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं Punjab national bank के लिए और एसेट नंबर्स या एसेट क्वालिटी जितना अच्छा होता रहे, एनपीए जितना कम होता रहे, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। ChatGPT ने बहुत मुझे मदद की है इस रेटिंग report को स्टडी करने के लिए। इनफैक्ट मैं 8 live classes लेने वाला हूं, master AI powered stock selection strategy. सितंबर 23 से ही दोस्तों ये क्लासेस स्टार्ट होने वाली है। 8 live classes होंगी, एक स्पेशल डिस्काउंट भी है और साथ साथ live classes के समय तो हमारी एजुकेशन लर्निंग होगी, लेकिन आप अभी से ही 20 प्लस वीडियोस को एक्सप्लोर कर सकते हैं। 2 फ्री कोर्सेस मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं जिनसे आपकी लर्निंग अभी से ही हो सकती है। हम ChatGPT AI tools पर फोकस करने वाले हैं। मोर देन 50 प्रॉम्प्ट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा और प्रॉम्प्ट्स इंजीनियरिंग को आप सीख गए तो दोस्तों आपके लिए इन्फिनाइट लर्निंग हो जाएगी। लर्निंग मटेरियल्स आपके साथ शेयर करूंगा, इन्वेस्टिंग चेकलिस्ट आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। इन live classes में स्पेशल डिस्काउंट है GANESHJI करके, अभी गणेश पूजा चल रही है, आप एडिशनल फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जो डिस्काउंट है उसको अवेल कर सकते हैं। लर्निंग whatsapp community यहाँ पर रहने वाली है, जिसको आप कभी भी डाउट हो तो आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। रिकॉर्डिंग्स आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहने वाली है। मंथली डाउट क्लियरिंग सेशंस होने वाले हैं दोस्तों। आपको Early financial AZadi के app को डाउनलोड करना है। App के लिंक को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं। आपको एंड्रॉइड में ऐसा दिखेगा, अगर आपके पास एप्पल या iOS है तो LGIGZ करके कोड को आपको इंटर करना है दोस्तों। लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आपको app को डाउनलोड करना है, GANESHJI code को आपको इंटर करना है जो हमारा कोर्स है वहां पर, और ये लाइफ टाइम लर्निंग आप एक बड़े डिस्काउंट में अवेल कर सकते हैं। ये सिर्फ फिफ्टीन डेज की लर्निंग नहीं होने वाली है, एक लॉन्ग टर्म की लर्निंग आपके लिए होने वाली है। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिलेगी। ट्वेंटी थर्ड से क्लास शुरू हो रही है। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you दोस्तों।